Hello everyone, welcome to Saroj Mishra YouTube channel. में यूट्यूब चैनल पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय से टीचर recruitment नोटिफिकेशन है। इसमें WITHOUT TET वाले कैंडिडेट भी एप्लीकेशन कर सकेंगे। टेट वाले कैंडिडेट के लिए सैलरी अलग है और non TET means WITHOUT TET वाले कैंडिडेट्स के लिए सैलरी कम है, two thousand rupees. Free residence available कराई जाती है। कस्तूरबा गांधी रेसिडेंशियल स्कूल है, इसलिए फुल टाइम teachers के लिए फ्री रेसिडेंस की फैसिलिटी कैंपस में ही विद इन कैंपस होती है। तो चलिए आगे बढ़ते डिटेल्स के लिए। ऑफिशियल वेबसाइट चेक की है मैंने, ऑफिशियल वेबसाइट पर अपडेट नहीं है। ये न्यूज़पेपर एडवर्टीजमेंट है और इसकी इमेज आपके साथ शेयर की जा रही है। तो जो भी डिटेल्स हैं प्लीज़ स्क्रीनशॉट ले लें या फिर डिटेल्स पेन एंड पेपर की हेल्प से नोट डाउन कर लें। डिटेल्स इस तरीके से रहेंगे। हेड टीचर की रिक्वायरमेंट है, head teacher M A in English. इसके बाद जिसमें 24,000 विद नेट वाले को, WITHOUT NET वाले कैंडिडेट के लिए 22,000। Head teacher M A in economics या फिर हिस्ट्री या फिर ज्योग्राफी, एम ए इन इकोनॉमिक्स या फिर हिस्ट्री या ज्योग्राफी है तो ये तामुलपुर के जी बी वी का नाम लिखा हुआ है जहाँ पर रिक्वायरमेंट है, वैकेंसी है। 24,000 and with TET WITHOUT TET 22,000 and below 45 years वाले कैंडिडेट एप्लीकेशन कर सकते हैं। Full time assistant teacher M S C royal 1 post है और इसमें 22,000 per month with TET, WITHOUT TET या नॉन टेट कैंडिडेट्स के लिए ट्वेंटी टू, सॉरी बीस हज़ार रुपये नॉन टेट कैंडिडेट्स के लिए। फिर full time assistant teacher M A English में 1 है, 1 पोस्ट है, आसामी मीडियम है, एम एस सी मैथ्स के लिए 1 है। तो टोटल 2 पोस्ट है, एक इंग्लिश के लिए और एक मैथमेटिक्स के लिए। इसके लिए जो क्वालिफिकेशन वगैरह पहले देख लेते हैं, नोटिफिकेशन रिलीज कहाँ से की गई है। एंगेजमेंट इस, एंगेजमेंट इन कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय 3 अंडर SSA बक्सा, तो ये आसाम स्टेट में है। अब आप यहाँ से नोट डाउन कर सकते हैं। इसमें सभी फीमेल कैंडिडेट ही, क्योंकि फुल टाइम है, सभी जितने भी फुल टाइम teachers होते हैं उसमें सिर्फ फीमेल कैंडिडेट एप्लीकेशन कर सकते हैं। आसाम से है तो बेटर ये रहेगा कि आसाम के कैंडिडेट ही सिर्फ एप्लीकेशन करें, क्योंकि जो कस्तूरबा गांधी है उसमें जो प्रेफरेंस है वो स्टेट के कैंडिडेट्स को दी जाती है। अब आप यहाँ से नोट डाउन कर लें, यहाँ एज लिखी हुई है सबके लिए 45 ईयर्स या बिलो वाले कैंडिडेट। सैलरी लिखी है, नेट TET है तो भी अप्लाई कर दें, नहीं है तो भी अप्लाई कर दें। नंबर ऑफ पोस्ट सब्जेक्ट यहाँ लिखा हुआ है और इसकी क्वालिफिकेशन लिखी हुई है। अभी मैं वापस इसको स्क्रॉल डाउन कर देती हूँ। मैंने वेबसाइट पर चेक किया, बक्सा के ऑफिशियल वेबसाइट पर अवेलेबल नहीं है, न्यूज़पेपर में पब्लिश हुई है और उसकी इमेज आपके साथ शेयर की जा रही है। 11 मंथ्स के कॉन्ट्रैक्चुअल पीरियड के लिए यहाँ पर मेंशन किया, engagement will be purely contractual for a period of 11 months. अब जो सब्जेक्ट की डिटेल है उसकी स्क्रीनशॉट ले लें क्वालिफिकेशन के साथ, सैलरी के साथ। और इसके बाद हम देखेंगे how to apply वाले सेक्शन में चलेंगे, कैसे एप्लीकेशन करनी है। तो सीरियल नंबर 2 और 3 नोट डाउन कर सकते हैं। आसाम के कैंडिडेट अगर बक्सा में आपको एप्लीकेशन डालने में डालनी है, इंटरेस्टेड हैं और क्वालिफिकेशन क्राइटेरिया, एज क्राइटेरिया वगैरह मीट हो रही है तो आप या आप किसी फ्रेंड रिलेटिव को बताना चाहते हैं तो शेयर कर सकते हैं वीडियो को। अब यहाँ पर है all position are reserve for female candidate, तो ये हाउ टू अप्लाई सेक्शन है। Relaxation of upper age limit S C S T O B C and P H candidates के लिए गवर्नमेंट ऑफ आसाम के रूल के हिसाब से फाइव इयर्स की एज में रिलैक्सेशन है। तो जनरल कैटेगरी के लिए फोर्टी फाइव ईयर्स है, और अगर S C S T O B C and P H candidate है तो फाइव ईयर्स और ऐड कर ले, मतलब forty nine years upper age limit हो जाएगी। If non NET candidate are selected they will have to qualify higher secondary TET within three consecutive TET. तो अगर नॉन नेट कैंडिडेट अप्लाई करते हैं और वो सेलेक्ट हो जाते हैं तो उनको फिर तीन चांस दिया जाएगा, उनको क्वालिफाई करनी होगी TET. No one candidate can apply for one post only. Application plain paper में मैं इसे बड़ी कर देती हूँ, क्या क्या लिखना है उसको स्क्रीनशॉट आप ले सकते हैं। Application in plain paper stating name of applicant, age, date of birth, gender, social category और name of father, name of mother. मतलब प्लेन पेपर पे आपको ए फोर साइज की एक पेपर ले लेनी और ये सब चीज़ें, name of husband if married, permanent address, address of communication, contact telephone number, educational qualification, work experience अगर है तो। फ्रेशर एप्लीकेशन बिल्कुल कर सकते हैं, बट वर्क एक्सपीरियंस है तो वो तो शो करते हैं ना, तो वो उसके लिए वो कॉलम एक डालनी है आपको। With self attested copies of testimonial, जितनी टेन ऑनवर्ड्स जितने भी आपके जितने भी सर्टिफिकेट हैं, passing certificate and marksheet, उनकी फोटो कॉपीज अटेस्ट खुद से, सेल्फ अटेस्ट खुद से साइन कर लें। एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट अगर है तो ये तेईस मई 2022 तक पहुंच जानी चाहिए, twenty third May two thousand twenty two तक पहुंच जानी चाहिए district mission coordinator SSA Baksa के ऑफिशियल एड्रेस पर। The list of shortlisted candidate and venue, venue for document verification come, uh, interview will be displayed on the notice board the undersigned on thirty first May two thousand twenty two. तो आप बक्सा डिस्ट्रिक्ट के हैं, आपको पता होगा कि कहाँ पर इसकी लिस्ट जारी की जाएगी या कोई नंबर हो तो आप उस पर चेक कर सकते हैं। शॉर्टलिस्टेड कैंडिडेट की लिस्ट थर्टी फर्स्ट मई को जारी कर दी जाएगी। The shortlisted candidate will have to appear in the verification and तो ये सारी डिटेल आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं।